अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप लोग सब कैसे हैं? I hope बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। और आज मैं BAKE pasta की Recipe आप लोगों के लिए बना रही हूँ। BAKE pasta बनाने के लिए हमने पानी के अंदर जस्ट सॉल्ट और वन टेबल स्पून मैंने ऑयल ऐड किया है और मैं इसमें पास्ता बॉईल कर रही हूँ। मैंने स्पाइरल पास्ता लिया है, आप कोई भी पास्ता ले लें और इसको पैकेट इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग बॉईल कर लीजिएगा। नेक्स्ट स्टेप में हम इसके लिए चिकन रेडी करेंगे। सबसे पहले हमने पैन में ऑयल ऐड कर देना है थ्री टेबल स्पून। उसके बाद मैं इसके अंदर अनियन ऐड कर रही हूँ one medium size finely chopped. अच्छे से हम इसको सौते कर लेंगे दो से तीन मिनट। आप चाहें तो BAKE pasta की ये फिलिंग बनाने के लिए चिकन के अलावा बीफ या मटन का कीमा भी यूज़ कर सकते हैं। ज़ीरा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ half teaspoon, ginger garlic paste one tablespoon. अब मैं इसके अंदर चिकन ऐड कर रही हूँ। मैंने चिकन को स्ट्रिप्स की फॉर्म में कट कर लिया है। ये 300 ग्राम चिकन है। चिकन को हमने दो से तीन मिनट अच्छी तरह कुक कर लेना है। उसके बाद हम इसके अंदर टमाटर शामिल करेंगे। टमाटर अगर आप चाहें तो प्यूरी की फॉर्म में भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं चॉप करके ऐड कर रही हूँ। मुझे इस तरह टमाटर का टेक्सचर BAKE pasta में बहुत अच्छा लगता है। मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को फाइनली चॉप कर दिया है और मैं इसके अंदर ऐड कर चुकी हूँ। अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। ये जो हमारी BAKE pasta की फिलिंग हम रेडी कर रहे हैं, मैं थोड़ी देसी स्टाइल की बनाती हूँ। इससे बहुत ही मज़े का BAKE pasta का फ्लेवर इन्हेंस होता है। वन टेबल स्पून हम इसके अंदर टोमेटो पेस्ट ऐड कर रहे हैं। अब हम इसके अंदर ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे। रेड चिली पाउडर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून, धनिया पाउडर वन टीस्पून, हल्दी half teaspoon, salt to taste. किसी भी ड्राई स्पाइसेस की क्वांटिटी आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बस अब हमने इसको three to four minute low to medium flame पे कुक कर लेना है। ये अपने ही मसाले में चिकन अच्छे से कुक हो जाएगी। देखिए जी व्यूअर्स, हमने तीन से चार मिनट कुक कर लिया है और कुछ इस तरह का टेक्सचर हमारा रेडी है। अब हमने चिकन को साइड में रख देना है। चलिए अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। यस व्यूअर्स, अब हम पास्ता की असेंबलिंग करेंगे। सबसे पहले हमने टू टेबल स्पून के करीब चिली गार्लिक सॉस का ऐड कर देना है। अगर आपके पास चिली गार्लिक सॉस नहीं है तो आप केचप भी ऐड कर सकते हैं और उस पर चिली फ्लेक्स ऐड कर दीजिएगा। Then हम half quantity of pasta add करेंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर चिकन की फुल क्वांटिटी ऐड कर देंगे जो हमने चिकन का मिक्सचर रेडी किया था।
इसके ऊपर मैं White Sauce ऐड करूँगी। White Sauce की Recipe मैं पहले शेयर कर चुकी हूँ, उसका मैं वन कप ऐड कर रही हूँ। अभी वन कप मैं लेटर ऑन ऐड करूँगी। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी ताकि अगर किसी ने नहीं देखी है तो वहाँ जाके इस White Sauce की Recipe देख लें। Then अब हम ये चीज़ ऐड करेंगे। मोज़रेला चीज़ है हंड्रेड ग्राम्स। चीज़ की क्वांटिटी आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। Then remaining quantity of pasta मैंने इसके अंदर पूरी ऐड कर दी है। अगेन चिली गार्लिक सॉस, और अब मैं इसके ऊपर remaining quantity of White Sauce की ऐड कर रही हूँ। अच्छे से हमने इसको लेयर कर देना है। और फाइनली मैं इसके ऊपर चीज़ ऐड कर रही हूँ हंड्रेड ग्राम। अगेन मोज़रेला चीज़ ही है और इसकी क्वांटिटी आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। ऑरिगानो स्प्रिंकल कर देंगे हम इसके ऊपर। जब ये बेक होगा तो बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस आएगी ऑरिगानो की वजह से। और वन फोर्थ टीस्पून मैं इसके ऊपर चिली फ्लेक्स के स्प्रिंकल कर रही हूँ। पास्ता हमारा बेक होने के लिए रेडी है और बस अब आपने आपने इसको ओवन में रखना है और इसको हम 180 डिग्री पे five to six minute bake कर लेंगे। इसके लिए अपर हीटिंग ज़रूरी है। आ, मैंने अपर वाला जो ओवन का हीटर है वो भी ऑन किया था। फाइव मिनट में ये इस तरह क्रिस्पी सा बन जाता है। और बेस्ट पार्ट ये है कि जब आपके घर में कोई गैदरिंग हो तो आप इसको आफ्टरनून से रेडी करके रख सकते हैं और जस्ट गेस्ट आने से फाइव मिनट पहले आप इसको बेक करें और गरम गरम इसको आप सर्व करें। बहुत ही मज़े की Recipe है, बहुत सिंपल है, बिगिनर्स के लिए भी बहुत ईजी है। कोई बच्चियाँ न्यू जिन्होंने कुकिंग स्टार्ट की है वो इसको बनाएं और बहुत सारी उनको तारीफ़ मिलती है। बहुत टेस्टी, ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि ये कैसी बनी। और मेरे घर में भी आज दावत है और मैंने आज ये Recipe बनाई है और मैंने इसको फिल्म भी किया ताकि मैं अपने व्यूवर्स के साथ शेयर कर सकूं। Do like it, share it and subscribe to my channel. Until my next video, खुदा हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।